पाकिस्तान से मिले एक रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी भारतीय टीम के लिए रोहित शर्मा ने धुआंधार शुरुआत कराई। रोहित शर्मा ने पारी के आठवें ओवर में उस्मान खान पर कई बड़े प्रहार किए और एक ओवर में 19 रन बटोर लिए। यही नहीं, उन्होंने दो गेंदों में 16 रन बना डाले। दरअसल उस्मान खान पावर प्ले का आठवां ओवर लेकर आए और शुरुआती तीन गेंदों पर उन्होंने दो रन दिए, लेकिन इसके बाद रोहित ने कमाल कर दिया। चौथी गेंद पर रोहित ने टॉप एज बल्ले से फाइन लेग की तरफ छक्का मारा। अगली गेंद पर रोहित ने शॉर्ट फाइन लेग पर चौका जड़ दिया, लेकिन उस्मान खान ओवर स्टेपिंग कर गए और अंपायर ने नो बॉल करार किया। इसके बाद फ्री हिट पर रोहित शर्मा ने मिड विकेट पर छियानवे मीटर लंबा छक्का लगाकर एक ओवर दो गेंदों में 16 रन बटोर लिए। पहले छक्का, फिर चौका और फिर छक्का मारकर रोहित ने उस्मान खान के आंकड़े बिगाड़ दिए। बता दें कि रोहित शर्मा भारतीय टीम की कप्तानी कर रहे हैं। रोहित ने शुरू से ही आक्रामक खेल दिखाया और नौवें ओवर में ही भारत का स्कोर 50 के पार पहुंचा दिया। यहां पढ़ें लाइव क्रिकेट स्कोर। इससे पहले भारतीय गेंदबाजों ने शानदार प्रदर्शन के दम पर पाकिस्तान को 43.1 ओवर में एक सौ बासठ रनों पर समेट दिया। दो बार की चैंपियन पाकिस्तान ने यहां दुबई अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, लेकिन तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार ने तीन रन के स्कोर पर ही इमामुल हक दो और फखर जमान शून्य को आउट कर पाकिस्तान के फैसले को गलत साबित कर दिया।